Hello guys, welcome back to my channel, welcome to finance market, welcome to another video. दोस्तों, Reliance Communications Ltd के अंदर जो कुछ भी चल रहा है वैसा ही ठीक सेम टू सेम चल रहा है एयरसेल के अंदर। दोस्तों, एयरटेल नहीं, मैं एयरसेल की बात कर रहा हूँ। दोस्तों, ये दोनों कंपनीज की इंसॉल्वेंसी प्रोसेस के ज़रिए इनसे वसूली करनी करी जानी है, लेकिन यहाँ पे बहुत बड़ी दिक्कत खड़ी हो रही है सामने। दोस्तों, रिलायंस जियो और रिलायंस कम्युनिकेशन डील अब एक तरीके से कमज़ोर होती हुई नज़र आ रही है, जिसकी वजह से हम लोगों को इसके शेयर प्राइस में काफ़ी ज़्यादा you know fluctuation देखने को मिल रहा है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपसे बात करना चाहूँगा यहाँ पे कि Reliance Communications Ltd के दिन के आज के दिन का कारोबार कैसा रहा। दोस्तों, आज के दिन ये 7.2.65 पे बेसिकली ओपन हुआ, वहाँ से लो बनाता है 2.55 का पूरे दिन में और हाई बनाता है 2.75 का, जो कि आज के दिन का इसका अपर सर्किट लेवल भी है और लोअर सर्किट लेवल 2.55 का लगा था। क्लोजिंग अगर आप देखेंगे तो 2.75 पे क्लोज हुआ है, जो कि 0.10 पॉइंट ऊपर है। आप देख सकते हैं अपने हाईएस्ट प्राइस पे क्लोज हो रहा है लास्ट के 2-3 दिन से। वहीं अगर आप बीएसई के ऊपर आप देखेंगे तो बीएसई के ऊपर इसने 2.58 से ओपन होने के बाद लो बनाता है 2.57 का और हाई बनाता है 2.79 का। और वहीं अगर अपर सर्किट की आप बात करें तो 2.83 का अपर सर्किट लगा था यहाँ पे और 2.57 का लोअर सर्किट लगा था, जो कि आज के दिन हिट हुआ। करंटली ये 2.73 के ऊपर ये क्लोज हुआ है आज के दिन, यानी ट्वेंटियथ अगस्त को, लगभग 0.03 पॉइंट ऊपर है अपने लास्ट क्लोजिंग प्राइस 2.70 से। टोटल वॉल्यूम की अगर आप बात करेंगे तो बीएसई के ऊपर जो टोटल वॉल्यूम ट्रेड हुआ है वो one crore forty eight lakh thirty three thousand fifty three. वहीं अगर आप एनएसई पे टोटल वॉल्यूम देखेंगे तो three crore seventy nine lakh ninety thousand five hundred eighty five. सोच भी नहीं सकता कोई, इतना ज़्यादा ह्यूज क्वांटिटी में लोग यहाँ पे सेल ऑफ कर रहे हैं और लोग बाई भी कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मतलब ज़बरदस्त तरीके से बाइंग भी हो रही है और स्टार्टिंग ऑफ द सेशन मतलब मॉर्निंग के कुछ आवर्स तक ये एक तरीके से कॉन्स्टेंटली अपने लोअर सर्किट पे चल रहा था। और लोअर सर्किट पे चलने के पीछे की सबसे बड़ी वजह हमने आपको आज इससे पहले वाली वीडियो में बताई भी थी। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने बताया था कि लोअर सर्किट इसीलिए लग रहा है क्योंकि यहाँ पे रिलायंस जियो ने साफ-साफ मना कर दिया था कि वो दूसरी कंपनी के जो ड्यूज़ हैं उसको नहीं पे करेगी और साथ-साथ में लिक्विडेशन की बात चल रही थी। तो दोस्तों, अब आज के दिन की हेयरिंग यानी सुप्रीम कोर्ट ने आज फिर से इस बात को लेकर के सुनवाई करी है और सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे दोनों पक्षों को रखा है। एक तरीके से दोनों बातों को मतलब बैंक्स जो हैं, बैंक्स चाह रहे हैं कि बैंक्स अपना पैसा वसूलना चाह रहे हैं, लेंडर्स अपना पैसा वसूली करना चाह रहे हैं, वहीं डॉट अपना पैसा वसूली करना चाह रहा है है ना, एजीआर अमाउंट के रूप में। तो दोस्तों बात यह है कि कंपनी के पास इतनी संपत्ति, इतनी प्रॉपर्टी नहीं रह गई है कि वो दोनों लोगों की बातों को, मतलब दोनों लोगों के ड्यूज़ को पे कर सके। बैंक्स अगर अपना पैसा लेके उठाते हैं तो उससे गवर्नमेंट को कुछ नहीं मिलेगा, गवर्नमेंट अगर अपना पैसा वसूल लेती है तो बैंक्स बर्बाद हो जाएंगे। तो ये दोनों बातें एक साथ सामने आके खड़ी हो रही हैं सुप्रीम कोर्ट के सामने। तो सुप्रीम कोर्ट के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज है और सुप्रीम कोर्ट इस बात को लेकर के बहुत ज़्यादा डरा हुआ है कि अगर ये कंपनी लिक्विडेशन प्रोसेस से चली जाती हैं तो उस केस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी डॉट को कुछ नहीं मिलेगा, है ना। और बैंक्स, बैंक्स भी अपना पूरी तरीके से पैसा वसूल नहीं पाएंगे, क्योंकि लिक्विडेशन प्रोसेस के जरिए जितने भी कंपनी के पार्ट्स की वैल्यू है उससे कहीं ज़्यादा बैंक्स के लेंडर्स के ड्यूज़ हैं जो पे किए जाने हैं। तो लिक्विडेशन प्रोसेस क्वेश्चन उठता है कि क्या लिक्विडेशन प्रोसेस यही एक उपाय है? तो दोस्तों देखिए, Reliance Communications Ltd हो चाहे एयरसेल हो, दोनों ने अपने अपने पॉइंट्स ऑफ व्यू रखे। दोनों के पॉइंट्स ऑफ व्यू से यही बात झलक रही थी कि ये दोनों कंपनी चाह रही हैं कि लिक्विडेशन प्रोसेस ना हो, वो अपने कंपनी को लिक्विफाई नहीं होने देना चाहती हैं। ये अपनी तरफ से भरपूर इनकी कोशिश है। रही बात सुप्रीम कोर्ट की, तो सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को आगे उसने फिर से एडजर्न कर दिया है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त यानी कल के दिन के लिए। कल फिर से उसके ऊपर लगातार सुनवाई चल रही है, कई दिन से आप देख रहे होंगे, और लगातार चल रहा है क्योंकि यहाँ पे एक बड़ा क्रिटिकल इशू बन चुका है। अब वोडाफोन आइडिया और एयरटेल की तो बात छोड़ दीजिए, क्योंकि वो दोनों कंपनीज जो है अपने एजीआर अमाउंट को पे करने के लिए रेडी तो हैं, लेकिन उनको एक अमाउंट ऑफ टाइम चाहिए ताकि वो कॉन्स्टेंटली कंसिस्टेंटली वो अपने, अपने अमाउंट को पे कर सकें। लेकिन यहाँ पे रिलायंस जियो और Reliance Communications Ltd का जो चक्कर चल रहा है, यहाँ पे बेसिकली हो सकता है, ऐसा मैं श्योर नहीं हूँ, हो सकता यहाँ पे Reliance Communications Ltd की जितनी भी मतलब स्टार्टिंग से जो भी मतलब इनका एजीआर अमाउंट है, हो सकता है कि वो फिर से एस्टिमेट करने की कोशिश करी जाए। दोस्तों ऐसा सुप्रीम कोर्ट की बातों से ऐसा लग रहा है, सुप्रीम कोर्ट हो सकता है अगर इस तरीके का स्टेप उठाती है कि वो रिकैलकुलेशन करे जितना भी एजीआर अमाउंट है जो ड्यू क्रिएट हो रहा है आरकॉम का, तो दोस्तों ये भी हो सकता है कि Reliance Communications Ltd के एजीआर अमाउंट्स अगर फिर से रिकैलकुलेशन करे जाएंगे तो हो सकता है कि वोडाफोन आइडिया और एयरटेल की जो पहले से इन लोगों ने इस तरीके की बात उठाई थी सुप्रीम कोर्ट के सामने, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने सुनने से मना कर दिया था, हो सकता है कि ये चीज़ वहाँ पे भी इम्प्लीमेंट हो। क्योंकि Reliance Communications Ltd telecom sector की कंपनी अगर इसके ऊपर रिकैलकुलेशन रीअसेसमेंट का कंसेप्ट अगर अप्लाई होगा तो ये कंसेप्ट और टेलीकॉम सेक्टर की कंपनीज़ के ऊपर भी अप्लाई होना चाहिए ना। सिंपल सी बात है, लॉजिकली यही होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट इस तरीके की बात अगर आगे करता है तो डेफिनेटली यहाँ पे भी इनको इसका बेनिफिट मिलेगा। तो हो सकता है ऐसा हो, I am not sure कि ऐसा होगा, लेकिन हो सकता है ऐसा हो। सुप्रीम कोर्ट के सामने हालांकि एक बहुत बड़ा चैलेंज, अब देखते हैं कि कल के दिन के हेयरिंग के अंदर क्या निकल के आता है। जो कुछ निकलेगा मैं आपको ज़रूर अपडेट करूंगा। लास्टली बट थोड़ा सा ही मैंने आपको बताया, लेकिन जितना था उतना मैंने बता दिया। आगे कुछ और होगा तो मैं अपडेट करूंगा। और मैंने आर्टिकल को पूरा अच्छे से रीड तो टाइम बहुत कम मिला, लेकिन जितना कुछ मोटा मोटा था मैंने आपको बता दिया। जो कुछ होगा आगे दोस्तों आपको फिर से मैं अपडेट करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले और आप सबसे पहले देख पाएँ। दूसरी चीज़ ये है कि demat account अगर आपको ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, लिंक पे दिए हुए लिंक को क्लिक करके आप UPSTOX के अंदर अकाउंट ओपन करा सकते हैं। चलिए आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, good bye.